हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। और खुश होना भी चाहिए, ज़िंदगी अच्छी चलनी भी चाहिए, क्योंकि प्रॉब्लम्स तो देखिए लाइफ में आएंगी ही आएंगी। प्रॉब्लम्स विल बी देयर। आप सोच रहे हैं अगर लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आए तो ऐसा नहीं हो सकता। और चैलेंजेस हमेशा आपके ज़रूरी होते हैं। सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए चैलेंज सबसे अच्छी चीज़ है। सेल्फ इंप्रूवमेंट, अपने आप को चैलेंज करिए। आप अपने आप को चैलेंज नहीं कर पाएंगे तो दूसरों को चैलेंज कैसे करेंगे? तो सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए चैलेंज सबसे अच्छी चीज़ है और चैलेंजेस को लेते रहना चाहिए। बहुत बच्चे मुझे टेक्स्ट कर रहे हैं कि सर कैसे होगा class 9th का, ऐसा वैसा। So I will just say one thing कि don't you have to keep on working hard for it. मेहनत करते रहिए, बार बार सुनते रहिए लेक्चर्स को, रिवाइज करिए, खुद की किताब से पढ़िए, लेकिन डरिए नहीं, रोइए नहीं कि नहीं हो रहा है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। हर चीज आपके लिए एक चैलेंज होगी, प्रॉब्लम कुछ भी नहीं होनी चाहिए। चैलेंज, ये मत देखिए कि प्रॉब्लम हो रही है, ये कहिए कि चैलेंज आ गया है और चैलेंज से फाइट करिए। सबसे आसान तरीका है, खुद का इंप्रूवमेंट और सक्सेस भी मिल रही है। ठीक है, तो चलिए फिर अपने Socialism in Europe और Russian revolution की कहानी को हम आगे बढ़ाएंगे। इस लेक्चर में आज हम लोग रियल सेंस में किस तरीके में या क्या इंसिडेंट्स, क्या हादसे हुए थे कि रशिया में मोनार्की खत्म हो जाती है। जैसे फ्रांस में मोनार्की खत्म होती है, फ्रेंच revolution नाम पड़ता है, वैसे ही आज इस चैप्टर में, इस लेक्चर में हम लोग मोनार्की को खत्म होते हुए देखेंगे रशिया के अंदर। तो ये कहानी तो आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते, बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कहानी है और बहुत ही दिलचस्प कहानी होगी आप लोगों के लिए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है Mohammad Asim, Physics Wallah foundation channel पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए बच्चों, तो ये मैंने आपको चार्ट फर्स्ट वाले ही लेक्चर में दे दिया था जब मैं इस चैप्टर पे पहला वीडियो बना रहा था। वहां मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर को हम कैसे टेकअप करेंगे। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने Russian revolution के बारे में बात करी थी। आज हम लोग एग्जैक्टली ये इंसिडेंट्स कैसे हुए थे, ये इंसिडेंट्स के बारे में बात कर रहा है, ये इंसिडेंट्स कैसे हुए, क्या-क्या इवेंट्स हुए, उसके बारे में हम लोग बात आज करने वाले हैं, February revolution से लेकर October Revolution तक। आज हम सारी घटनाओं को के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, राइट। एक चार्ट मैंने आपको और दिया था और वो ये वाला है। मैंने बताया था आपको कि 1914 तक कोई भी सोशलिस्ट पार्टी जो थी वो अपने एजेंडे में सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी, सब फेल हो गई थी और कोई भी पूरे यूरोप में सोशलिस्ट पार्टी नहीं थी जिन्होंने पार्लियामेंट में सीट जीत ली हो या चुनाव जीता हो। लेकिन एक्सेप्शन वाज रशिया। रशिया के टाइम देखिए 1917 आते आते फरवरी 1917 में मोनार्क की गद्दी खत छूट जाती है और उसके बाद एक सीरीज ऑफ इवेंट्स चलता है टिल अक्टूबर 1917। और इस पूरे चीज को यहां से लेकर यहां तक के इवेंट को हम लोग Russian revolution के नाम से जानते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि Russian revolution कैसे हुआ, हाउ, और साथ में हम पढ़ रहे थे कि क्या-क्या इकोनॉमिक और सोशल कंडीशंस थी जब ये रशियन, Russian revolution होता है। लेकिन आज के इस लेक्चर में हम लोग उन हादसों को, उन इवेंट्स को पढ़ेंगे जो फरवरी 1917 से स्टार्ट होते हैं and they go on till October 1917। ये पूरी कहानी आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, जल्दी जल्दी और बहुत ही क्रिस्प मैनर में हम लोग इस चीज को समझेंगे। 1917 का टाइम था, 1917, और इस वक्त पेट्रोग्राड जो था, पेट्रोग्राड, पेट्रोग्राड मैंने आपको बताया था कि सेंट पीटर्सबर्ग का नाम ही चेंज करके क्या रख दिया गया था, पेट्रोग्राड। पेट्रोग्राड में जो हालात थे बहुत ज्यादा ग्रिम थे, बहुत ही नाजुक हालात थे, बहुत ही हालात खराब थे, ठीक है। अब उससे पहले यहां पर जो पेट्रोग्राड की बात करूं तो यहां पर एक नदी बहती है और दैट नदी का नाम है Neva, river Neva. River Neva के राइट साइड पे आप देखोगे और लेफ्ट साइड पे देखोगे तो इस पूरे सिटी का, पेट्रोग्राड का ज्योग्राफी आपको समझ में आ जाएगा। क्या है देखिए, बता देता हूं आपको। देखिए जरा, अगर मैं नेवा नदी के राइट साइड पे देखूं तो यहां पर जो, अ, सॉरी, यहां पर जो वर्कर्स हैं, वर्कर्स, उनके यहां पर आपको क्वार्टर्स देखने को मिलेंगे। वर्कर्स के आपको, ठीक है, क्वार्टर देखने को मिलेंगे जहां वो रहते थे, या फिर यहां पर आपको वो फैक्ट्रीज देखने को मिलेंगी, फैक्ट्रीज जहां पर ये वर्कर्स जो है काम करते थे। लेकिन on the left hand side, ये बेसिकली क्या हो गया, राइट हैंड साइड हो गया। On the left hand side अगर देखें रिवर नेवा के, so you will find some fashionable buildings. Fashionable buildings, fashionable buildings का मतलब ये नहीं है कि उसमें झालर लटकाई गई हो। फैशनेबल बिल्डिंग्स का मतलब यहां पर क्या है कि बड़ी बिल्डिंग्स, बड़ी बिल्डिंग्स मतलब बड़ी ऑफिशियल बिल्डिंग्स, गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स जिनका सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा होता है, वो बिल्डिंग्स। इसीलिए मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं उसको, हम बोल सकते हैं ऑफिशियल बिल्डिंग्स, ऑफिशियल बिल्डिंग्स, इनको भी हम यही चीज कह सकते हैं। इनफैक्ट ये वही एरिया है ऑन दी लेफ्ट साइड जहां पर आपको डूमा भी देखने को मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड पे ही वहां पर डूमा भी था, दैट इज द पार्लियामेंट। ये ज्योग्राफी था, मतलब ऑन दी राइट साइड आप देखोगे, राइट साइड तो आपको वर्कर्स और उनके घर मिलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड बड़े-बड़े लोग थे, इस गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट के सारा लोग रहते थे। तो ये डिवीजन देखिए जो रशिया में चल रहा था, डिवीजन पेट्रोग्राड के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट था डिवीजन, क्योंकि इसका अभी आपको सिग्निफिकेंस समझ में आएगा कि फरवरी 1917 की बात है। फरवरी देखिएगा जरा, अब बात देखिए क्या हुआ, फरवरी 1917 की बात है, हम लोग फरवरी से स्टार्ट करना था हमको, फरवरी 1917 की बात है, 22 फरवरी की इनफैक्ट बहुत ही प्रिसाइज में हो जाऊँ तो 22 Feb की बात है। 22 Feb को क्या हुआ कि राइट साइड में इधर पे यहां पर एक लॉकआउट हो गया, एक फैक्ट्री में लॉकआउट हो गया। और लॉकआउट होने का मतलब यह था कि जो वर्कर्स वहां काम कर रहे थे उनको फैक्ट्री से निकाल दिया गया। They were removed from the factories क्योंकि वहां पर लॉकआउट हो गया था। और जब ऐसा हुआ तो कम से कम 50 फैक्ट्रीज के workers they came in sympathy for these people जिनका जो जिनकी फैक्ट्री में लॉकआउट हुआ था, और इन लोगों ने यहां पर एक स्ट्राइक करी इन सिंपैथी। ठीक है, तो बेसिकली लॉकआउट हुआ और लॉकआउट का यहां पर रिजल्ट क्या था, रिजल्ट क्या देखने को मिला, रिजल्ट देखने को मिला कि, अ, workers, workers of 50 factories, workers of 50 factories आप देखोगे तो ये इन सिंपैथी क्या करते हैं वो लोग, इन सिंपैथी ये लोग करते हैं स्ट्राइक। अब भैया यहीं से बवाल शुरू हो गया, सारा सारा बवाल यहीं से शुरू हो गया। इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्ट्राइक कर दिया। जब स्ट्राइक किया, इस तरह की स्ट्राइक्स में यहां पर बच्चों, इस तरह की स्ट्राइक्स में वुमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा था। वुमेन ने basically, women led these strikes, और भी और स्ट्राइक्स हुई थी, खाली इसी स्ट्राइक की बात नहीं कर रहे हैं, यानी इस तरह की और जो स्ट्राइक्स थी वुमेन ने उनको लीड किया था। और चूंकि ये इंसिडेंट 22 फरवरी को हुआ था, वुमेन ने यहां पर बहुत ज्यादा लीड किया था, that is why this particular day is also called as International Women's Day. लिख लीजिए इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। Please write international, international women's day. तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों 22 फरवरी को इंटरनेशनल वुमेन्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो यहां पर हुआ क्या इसके बाद कि जो डिमॉन्स्ट्रेटिंग वर्कर्स थे, बेसिकली यहां पर जो लोग डिमॉन्स्ट्रेट कर रहे थे इन सिंपैथी, जो स्ट्राइक कर रहे थे, वो शहर के बीचों बीच आते हैं। They started gathering in the centre of the capital and that is Nevsky Prospect. Please देखिए, ये नाम भी आपके NCERT में आया है, मैं बता दे रहा हूं कि ये जो डेमॉन्स्ट्रेटर्स थे, दे स्टार्टेड क्या, gathering in the centre of the capital, centre of capital, जिसको यहां पर बोल रहे हैं नेव्स्की, नेव्स्की प्रॉस्पेक्ट।
ठीक है, इस जगह आके ये गैदर करने लग जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर आप देखेंगे कि यही वर्कर्स जो होते हैं, दे स्टार्टेड बेसिकली, ये जो वर्कर्स थे जो डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे हैं बिकॉज ऑफ दैट लॉकआउट, ये जितने भी फैशनेबल बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, फैशनेबल बिल्डिंग्स थी, तो इनको ये क्या करने लगे, ये डेमोन्स्ट्रेटर्स इनको घेरने लग गए, सराउंड करने लग गए। अब जरा सोचिए, सरकार की बिल्डिंग्स हैं, फैशनेबल बिल्डिंग्स हैं, उनको आप जाके घेर रहे हो तो क्या होगा, गवर्नमेंट डेफिनेटली रिटेलिएट करेगी। भाई नॉर्मल इंसान है, अब जाके मान लीजिए इंडिया में पार्लियामेंट के घेर के बैठ जाओ तो गवर्नमेंट क्या देखती रहेगी? नहीं करेगी ना गवर्नमेंट। तो बेसिकली क्या हुआ, गवर्नमेंट ने इस चीज को जब ये सराउंड करने लगे तो गवर्नमेंट ने इस चीज से बचने के लिए गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड कर्फ्यू। समझिएगा, ये 22 फरवरी की बात है भाई, 22 फरवरी की कहानी है ये। 22 फरवरी को ही हादसा हुआ कि भैया एक जगह लॉकआउट हो गया, उसके रिटेलिएशन में वर्कर्स ऑफ 50 फैक्ट्रीज ने इन सिंपैथी स्ट्राइक करना शुरू कर दिया। ये लोग डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे। जब ऐसा देखा गया कि फैशनेबल बिल्डिंग्स को भी इन डेमोन्स्ट्रेटर्स ने इकट्ठा सराउंड कर लिया था, तो गवर्नमेंट ने कर्फ्यू डिक्लेयर कर दिया। जब कर्फ्यू डिक्लेयर हो गया तो डेफिनेट सी बात है यहां पर क्या होगा कि जो डेमोन्स्ट्रेटर्स थे वो डिस्पर्स हो गए, चले जाएंगे, कर्फ्यू लग चुका है, डेमोन्स्ट्रेटर्स डिस्पर्स्ड। लेकिन आप देखोगे कि ये ज्यादा लंबे समय तक नहीं हुआ और विद इन एक दिन ट्वेंटी फोर्थ को, twenty fourth February, these people again came back on streets, again came back on streets. और जब ये लोग दोबारा आए तो इस बार गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने कहा कि इस बार कैवलरी और पुलिस, ये भी इन्होंने यहां पर इस बार गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, डिप्लॉय कर दिया। इन लोगों ने क्या कर दिया, डिप्लॉय कर दिया। कहानी समझ में आ रही है, सिंपल कहानी है। तो गवर्नमेंट ने उनको डिप्लॉय कर दिया। जब गवर्नमेंट ने डिप्लॉय कर दिया कि भैया पुलिस और कैवलरी भी है, अब तुम लोगों ने कुछ किया था बहुत मारेंगे तुम लोगों को, तो इस चीज को लेकर लोग और ज्यादा गुस्से में आ गए। और जब इस तरह गुस्से में आए तो फिर ये तो ठीक था, लेकिन गवर्नमेंट ने इसके बाद भी कुछ चीजें की। क्या, ट्वेंटी फिफ्थ को, ट्वेंटी फिफ्थ Feb को बात है, गवर्नमेंट ने ड्यूमा को सस्पेंड कर दिया। गवर्नमेंट सस्पेंडेड ड्यूमा, ठीक है। जब गवर्नमेंट ने ड्यूमा को सस्पेंड कर दिया, और ड्यूमा क्या बताया गया था, कंसल्टेटिव बॉडी थी कि नहीं थी, और ड्यूमा को ही यहां पर खत्म कर दिया गया। अब जब ड्यूमा खत्म हो गया तो पीपल स्टार्टेड डेमोन्स्ट्रेटिंग मोर। लोग जो अभी तक यहां डिस्पर्स हो गए थे किसी तरीके से, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ को वो वापस आए, लेकिन लोगों ने, गवर्नमेंट ने फिर कैवलरी पुलिस लगा दिया, लोग फिर डिस्पर्स हुए। लेकिन जब गवर्नमेंट ने डूमा को सप्रेस कर दिया तो यहां पर फाइनली फिर से अब क्या हुआ, यहां पर आप देखोगे कि people again came back for demonstration, फिर से डेमॉन्स्ट्रेशन यहां पर स्टार्ट हो जाता है, डेमॉन्स्ट्रेशन अगेन स्टार्टेड। अब तो भाई बनता है ना, आप गवर्नमेंट ऐसा काम करेगी अगर तो डेमॉन्स्ट्रेशन तो होने ही होने हैं, लोग डेमॉन्स्ट्रेशन करेंगे इस चक्कर में, और लोगों ने डेमॉन्स्ट्रेशन किया। डेमॉन्स्ट्रेशन करते वक्त उनके तीन चार चीजें थी, देखिए जरा। पहली चीज नंबर वन, पुलिस हेडक्वार्टर, जो पुलिस का हेडक्वार्टर था उसको रैनसैक कर दिया, रैनसैक्ड, वेरी इंपॉर्टेंट, पुलिस के हेडक्वार्टर को रैनसैक कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे उन्होंने कहा कि हमारी वेजेस को कम करिए, उन्होंने कहा कि बेटर वर्किंग आवर्स बनाइए। दूसरा पॉइंट, वेजेस को यहां क्या करिए, बढ़ाइए। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा, तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि हमको क्या चाहिए, better working hours, better working hours. ये सब कौन डिमांड कर रहा है? ये सब वही डेमोन्स्ट्रेटर डिमांड कर रहे हैं कि हमको बेटर वर्किंग आवर्स चाहिए, हमारी वेजेस बढ़ाइए। और गुस्से में आके उन लोगों ने रैनसैक किया था पुलिस के हेडक्वार्टर को, और साथ में ये लोग डेमोक्रेसी की बात भी करने लग गए थे कि हमको क्या चाहिए, डेमोक्रेसी चाहिए, हमको ये मोनार्की खत्म करनी है। This was the demand of these demonstrators who were there. लेकिन हुआ क्या कि बट दी कैवल, अब जब हुआ क्या, ऐसा कुछ हुआ, तो अब जब ये डिमांड्स आ गई लोगों की, तो सरकार ने क्या किया, सरकार ने क्या करेगी, सरकार ने सरकार को देखा यार ये क्या हो रहा है, तो व्हाट गवर्नमेंट डिड, गवर्नमेंट ने कैवलरी को यहां पर, कैवलरी को यहां पर क्या कर दिया, दोबारा डिप्लॉय कर दिया, यानी पुलिस को यहां पर दोबारा डिप्लॉय कर दिया गया। ठीक है, आई होप आपको ही दिख रहा है कैवलरी, अगर नहीं दिख रहा है तो क्या दोबारा लिखूं, दोबारा लिख देते हैं, पता नहीं दिख रहा है कि नहीं। तो बेसिकली क्या हुआ कि यहां पर कैवलरी को जो है डिप्लॉय कर दिया गया। और क्यों डिप्लॉय किया गया? बिकॉज ऑफ द डिमांड्स जो ये लोग रख रहे थे, तो गवर्नमेंट को लगा कि ये, ये तो डिमांड्स बहुत ज़्यादा हैं, तो ये लोग ज़्यादा बवाल ना मचाएं, इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि कैवलरी को हम यहाँ पर, यानी पुलिस फोर्सेस को यहाँ पर फिर से हम लगा देंगे। तो कैवलरी वॉज डिप्लॉयड। अब जब कैवलरी डिप्लॉयड हो जाती है तो क्या होगा, डेफिनेट सी बात यही है कि कैवलरी इस बार रिफ्यूज कर देती है अटैक करने को लोगों पे। Very very important, very important. Cavalry deploy तो हुई, कैवलरी को डिप्लॉय किया, ठीक है, बट जो कैवलरी थी, बट द कैवलरी रिफ्यूज्ड, उन्होंने मना कर दिया, कैवलरी रिफ्यूज टू फायर। अब उन्होंने कहा भैया हम अटैक नहीं करेंगे। और साथ में इन्होंने क्या किया इसके बाद कि यही सोल्जर्स जो थे, soldiers they started making and they and the workers, इन लोगों ने मिलकर यहां पर एक बॉडी बनाना शुरू करी जिसको बोलते लगे काउंसिल, या फिर इनको हम बोलते हैं और सोवियट्स। क्या बोलते हैं? सोवियट्स। ये दो चीजें यहां पर आ गई। तो बेसिकली कैवलरी ने मना कर दिया कि हम अब फायरिंग नहीं करेंगे, और उसकी जगह यही सोल्जर्स, ये कैवलरी में थे, यही सोल्जर्स क्या करते हैं, they make an association with council, एक एसोसिएशन, एसोसिएशन बनाते हैं जिसको काउंसिल बोलते हैं या फिर सोवियत बोलते हैं, ठीक है। और यही बात में आप जाके देखेंगे, this basically came to be known as, जब ये बन, बन गई तो इसको बोलने लगे हम लोग पेट्रोग्राड सोवियत, पेट्रोग्राड सोवियत। तो बेसिकली सोवियत कौन क्या हो गया, सोवियत में कौन कौन थे, सोल्जर्स और वर्कर्स थे। और वो सोवियत कहां बनी थी, पेट्रोग्राड में, इसलिए उसका नाम क्या रख दिया गया, पेट्रोग्राड सोवियत रख दिया गया। आई होप यहां तक आपको चीजें क्लियर हो गई। अब क्या हुआ कि अब जब सिनारियो बहुत बिगड़ रहा है, आप देख रहे हो, मैंने आपको बताया ना, what did I say on the very first line, very first thing, very first thing मैंने आपको बोला था कि पेट्रोग्राड में सिचुएशन बहुत ग्रिम थी। सिचुएशन क्यों ग्रिम होने लगी, देख रहे हो आप क्या हो रहा है, सोल्जर्स भी अब राजा के खिलाफ हो गए। सोल्जर्स को लगा ना यार क्या कर रहे हो, जिसको देखो उसको मरवाने लगते हो, किसी को बोलने नहीं देते हो। तो सोल्जर्स ने कहा भैया आप बाढ़ में जाओ तो हम नहीं आपका साथ देंगे। And soldiers they joined the workers, workers को ज्वाइन करके दे मेड पेट्रोग्राड सोवियत। तो इस सिनारियो में एक डेलीगेशन भेजा जाता है, डेलीगेशन, और ये डेलीगेशन जाता है, डेलीगेशन इज सेंट किसको, सेंट टू जार, जो वहां का राजा होता है उसको एक डेलीगेशन भेजा जाता है। और ये डेलीगेशन जो है बेसिकली ये यहां क्या करता है, ये एडवाइस करता है राजा को, जार को, टू एबडक्ट, एब्डिकेट। वो कहता है कि भैया अपनी गद्दी वद्दी छोड़ दो, वरना लोग तो बहुत ज्यादा गुस्सा है, गद्दी ले लेंगे और मारेंगे अलग से तुमको। तो एडवाइस दिया जाता है गद्दी छोड़ दो अपनी। तो राजा घबरा जाता है कि ऐसा है क्या, मारेंगे भी। तो राजा ने अपनी फिर सीट को फाइनली ये एडवाइस को मान लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है। और फाइनली आप देखोगे कि सेकेंड मार्च को, सेकेंड मार्च को यहां पर क्या होता है कि वो अपनी सीट को छोड़ देता है, एब्डिकेट कर देता है।
और एब्डिकेट करने से यहां पर क्या होता है, दिस लेट मोनार्की यहां पर इस तरह से खत्म हो जाती है। तो बोला कि मोनार्की यहां पर क्या होती है, फॉल्स। और जब मोनार्की यहां खत्म हो जाती है तो इसका आउटकम देखने को क्या मिलता है, जब मोनार्की खत्म हो गई, this led to the coming up of a provisional government. अब एक यहां पर प्रोविजनल गवर्नमेंट फॉर्म हो जाती है। आई होप ये चीजें आपको कहानी यहां तक क्लियर हो गई। एक प्रोविजनल गवर्नमेंट यहां बन के सामने आ जाती है जो अब पूरे रशिया को चलाएगी। ठीक है, तो बेसिकली इस पूरे चीज को यहां पर हम जिसको बोल रहे हैं इसी को हम बोलते हैं, मतलब अब क्या होगा, एक प्रोविजनल गवर्नमेंट आ गई, मतलब आप देखोगे तो अब रशिया में क्या होगा, रशिया में एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात होने लगी कि हमको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए। आप रिलेट कर पा रहे हो उसको फ्रेंच revolution से, वहां पर भी ऐसी हुआ था, मोनार्की खत्म हुई थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आ गई थी, कॉन्स्टिट्यूशन बन गया था। वैसे ही देखिए यहां पर भी यही हो रहा है। रशिया में क्या हुआ, डिमांड आ गई भाई चलो ठीक है प्रोविजनल गवर्नमेंट आ गई, अब एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगी। ठीक है, तो बेसिकली ये सारा जो इंसिडेंट हुआ है जहां मोनार्की फॉल होती है, इस पूरे इंसिडेंट को हम लोग कहते हैं very very important, and this entire incident is called as February revolution. Very very important, February revolution of 1917। तो आपसे एग्जाम में खाली बोर्ड में इतना भी पूछा जा सकता है कि what is February revolution of 1917। I hope ये चीज आपको यहां पर क्लियर हो गई है। ठीक है, समझ में आ गया इतना। अब हम बात करते हैं कि फरवरी के बाद क्या हुआ। भाई ये तो हुआ कि February revolution हो गया, अब फरवरी के बाद क्या हुआ, यानी सिचुएशन अब कैसी थी। तो आफ्टर फरवरी देखें अगर हम लोग, सिचुएशन क्या थी, देखिए आफ्टर फरवरी सिचुएशन कैसी है, पहले सिचुएशन की बात करते हैं, क्या सिचुएशन है। अब जो इस वक्त प्रोविजनल गवर्नमेंट है, जो यहां पर प्रोविजनल गवर्नमेंट नई बनी हुई है, उस गवर्नमेंट में आप देखेंगे there was a high influence of landlords, landlords का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, हाई इन्फ्लुएंस ऑफ आप देखेंगे आर्मी ऑफिशियल्स का और इंडस्ट्रियलिस्ट का। आर्मी ऑफिशियल्स का बहुत ज्यादा इसमें क्या था, इन्फ्लुएंस था। और साथ में आप देखेंगे कि जो यहां इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट, उनका भी यहां पर बहुत ज्यादा रोल था।
ठीक है, ये इस तरह की प्रोविजनल गवर्नमेंट जो है अब इस वक्त रशिया में चल रही थी। पॉइंट इज क्लियर यहां तक का। तो यहां पर जो सोशल, जो सोशल लिबरल्स थे, बेसिकली जो लिबरल्स थे और जो सोशलिस्ट थे वो भी यहां पर काम कर रहे थे। ऐसा नहीं है कि वो काम नहीं कर रहे थे। लिबरल्स की बात करें और सोशलिस्ट की बात करें तो ये दोनों लोग भी ऐसे थे, दे वर कंटिन्यूसली क्या कर रहे थे, working for elected government. Elected government के लिए ये लोग काम कर रहे थे कि किस तरह से इलेक्शन, गवर्नमेंट का इलेक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाए। They were, they were working towards these. तो बेसिकली इन्होंने क्या किया कि जो रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है, पब्लिक मीटिंग्स पे लगे हुए थे, पब्लिक मीटिंग्स, जो रिस्ट्रिक्शंस एसोसिएशंस पे लगे हुए थे, एसोसिएशंस, उनको क्या किया गया, उनको बेसिकली यहां देखोगे आप तो रिमूव कर दिया गया था। बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था ये लिबरल्स और सोशलिस्ट का। तो they were working for elected government, ठीक है, कैसे आएगी, और जो रिस्ट्रिक्शंस यहां लगे थे, रिस्ट्रिक्शंस किस पे, on the public meetings and associations, उसको यहां पर इन्होंने रिमूव करवा दिया था। वेरी इंपॉर्टेंट। और यही चीज आप देखोगे कि यहां पेट्रोग्रेड सोवियत भी यहां पर सेटअप करा दी गई थी। सो बेसिकली इन्होंने यहां पर फिर क्या किया, they establish the Petrograd, Petrograd Soviet, ठीक है, वही पेट्रोग्राड सोवियत जिसकी बात मैं आपसे यहां कर रहा था ना। देखिए ये पर्टिकुलर चीज कि इसको बाद में क्या कहा गया, आगे जाके पहले काउंसिल सोवियट्स थी, बाद में इसी को पेट्रोग्राड सोवियत कहा गया। तो वही है ये पेट्रोग्राड सोवियट्स की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब आप देखोगे कि ये तो फरवरी की कहानी हो गई, लेकिन अप्रैल में क्या होता है, अप्रैल वेरी इंपॉर्टेंट, अप्रैल में यहां पर एक ट्विस्ट आता है और अप्रैल 1917, और इस ट्विस्ट में आपको देखने को मिलेगा कि जो लेनिन होते हैं, Lenin, he returns back, he returns back from exile, exile से वो वनवास से वापस आते हैं। And when he is coming back from exile, what he is thinking, वो क्या सोच रहा है लेनिन? लेनिन कह रहा है कि लेनिन बोल्शेविक पार्टी को बिलोंग कर रहा था, याद करिए, ही रिटर्न्स बोल्शेविक पार्टी। लेनिन किसको बिलोंग कर रहा है? बोल्शेविक पार्टी। आई होप ये आप याद हो आप लोगों को उसको कि ये बोल्शेविक पार्टी का था, दो पार्टी थी ना, मेंशेविक और बोल्शेविक, तो ये बोल्शेविक पार्टी का था। And what he was feeling, he felt that this is the high time कि हमको यहां पर तख्ता पलट कर देना चाहिए, यहां पर हमको ओवर पावर कर देना चाहिए। भाई यही इनकी थ्योरम थी ना, ठीक है। What he felt, he felt क्या चीज? इट्स हाई टाइम, बहुत ही सही टाइम है, इट्स हाई टाइम। और किस चीज को लेकर हाई टाइम है? कि हम लोग अब ओवर पावर कर जाएं। यही तो सोशलिस्ट आइडिया था मार्क्स का, ठीक है ना, कि हम किस तरह से रूलिंग पार्टी को ओवरकम कर देंगे और एक स्टेटलेस सोसाइटी का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। जब रूलिंग जो रूल, जो लोग रूल जिन पे रूल हो रहा है वो लोग रिवोल्ट करेंगे, उनके खिलाफ जो रूल, जो हम लोग को रूलिंग रूल कर रहे हैं, यानी जो हमको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, हम लोग उन पे उनके खिलाफ रिवोल्ट करेंगे, ठीक है। मतलब जो वर्किंग क्लास है will revolt against the elite class, और जब ऐसा होगा तो जो वर्किंग क्लास है वो यहाँ जीत जाएगा उनके उनका revolution से, और फिर बेसिकली सब लोग में इक्वालिटी आ जाएगी। यही था, मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया है लास्ट लेक्चर्स में। तो basically what he was feeling, it's high time that we should overpower, हमको अब ओवर पावर कर लेना चाहिए। आप देख रहे हो, just see his confidence, he is coming back from exile, और जैसे ही एग्जाइल से आ रहा है कह रहा है हमको तख्ता पलट कर देना चाहिए, हमको पावर ले लेनी चाहिए। ये लेनिन ने बोलना शुरू कर दिया, ठीक है। And this leads to the coming up of, this led to the coming up of Lenin's April thesis. This leads to the coming up of Lenin April thesis. समझ गए आप लोग? Now what is Lenin की अप्रैल थीसिस? सिर्फ तीन points, please flow chart. What was Lenin's April thesis? Number one लिखिए। पहला, लेनिन हमेशा से कह रहा था राइट फ्रॉम 1914 की वॉर नहीं होनी चाहिए, वॉर को रोक दीजिए। तो पहला पॉइंट उसकी अप्रैल की थीसिस में था कि war should be closed, war को क्लोज करिए, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा पॉइंट था कि जो लैंड है पीजेंट्स को ट्रांसफर कर दीजिए वापस। दूसरा point, land to be transferred to peasants, land to be transferred to peasants. और थर्ड चीज था कि बैंक्स को नेशनलाइज करिए, nationalise the banks. I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। और उन्होंने कहा, एक बात और बोला लेनिन, लेनिन ने कहा, लेनिन ने कहा that we should change the name of Bolshevik party. उन्होंने कहा कि हमारा अपना नाम बोल्शेविक से हटा के हमने, हमें इसे कम्युनिस्ट कर देना चाहिए।
ये चीजें जो है लेनिन के अप्रैल के थीसिस में आई थी। आपके एग्जाम में ऐसे ही पूछेगा what is Lenin April, Lenin's April thesis, ये आंसर है। लेनिन्स अप्रैल थीसिस क्यों आई वो लिख दीजिए। Lenin came back from exile, when he came back he felt that it is high time that we should do over, we should क्या करना चाहिए हमको, we should take, uh, power over the, over the ruling class, ठीक है। This led to the coming up of Lenin's April thesis. Basically April के महीने में लेनिन ने कुछ बातें बोली थी, उसी को बोल दिया गया लेनिन्स अप्रैल थीसिस। उनकी ये तीन डिमांड्स थी। तो आई होप ये चीज यहां पर क्लियर हो गई, ठीक है। अब आप सोचोगे कि उसने ये काम क्यों किया, बोल्शेविक पार्टी नाम कितना बढ़िया था, बोल्शेविक, मैंशेविक, बड़े अच्छे अच्छे नाम थे, ये कम्युनिस्ट क्यों कर दिया? Basically this was to give an message कि हमारी पार्टी अब बहुत रेडिकल हो गई है, that is why we have change the name, it's a new radical party now, पुराने थॉट्स की नहीं रह गई है। क्यों, कौन से पुराने थॉट्स? जब लेनिन एग्जाइल पे नहीं गया था तब की पा-, लेनिन, तब की यहां बोल्शेविक पार्टी, फिर लेनिन एग्जाइल पे चला जाता है, दोबारा आ रहा है तो he is giving the message कि हमारी पार्टी पुरानी वाली नहीं है, इट्स अ न्यू पार्टी। भाई होता है ना, आपको लोगों को कुछ नया मसाला देना पड़ेगा, पुराना मसाला दोगे लोग मानेंगे नहीं, अरे पुरानी बातें कर रहा है, फिर से वही बातें करेगा, फिर वही होगा, थोड़ा सा नया छुला दो उसमें से। उसने कहा कम्युनिस्ट पार्टी, अच्छा लोगों, लोगों को लगा अच्छा कम्युनिस्ट कुछ नया करने आया है ये, तो लोगों ने उसका साथ देना शुरू कर दिया, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर जब उसने ऐसा किया, ये बेसिकली उसने ऐसा काम किया, लेनिन की थीसिस आया जिसमें उसने कहा कि इट्स हाई टाइम कि हमको यहां पर ये करना चाहिए। तो बेसिकली बहुत सारे, most of the people they were surprised, most of the people were surprised. क्यों वो सरप्राइज क्यों थे? क्योंकि उनको ये लग रहा था कि अभी it's not the time is not ripe, time is not ripe कि हम क्या करें, हम सोशलिस्ट revolution करें। Most of the people were surprise. और रीजन क्या था? रीजन था कि टाइम इज नॉट राइप, ये लोग सोच रहे थे टाइम इज नॉट राइप कि हम सोशलिस्ट revolution यहां पर करें। क्लियर हो गया? तो आप देखोगे कि जब ये सब कार्यक्रम चल रहा था तो उस समय बहुत सारी चीजें थी, जैसे वर्कर्स के मूवमेंट बेसिकली स्प्रेड होने लगे थे, इंडस्ट्रियल एरिया बढ़ने लग गया था, फैक्ट्री कमेटी सेटअप होने लग गई थी, ठीक है। ये तीन लोग जो है basically trade workers movement, industrial area, factory committee, they started questioning the way the industries were running, the sorry the way the industrialist were running the factories. ये लोग दे स्टार्टेड क्वेश्चनिंग कि भैया कैसे फैक्ट्री चला रहे हो। इवन आप देखोगे ट्रेड यूनियन फॉर्म होने लगे थे, सोल्जर की कमेटी बनने लगी थी। All these were the developments that were going on जब ये सब लेनिन का मामला यहां पर चल रहा था, ठीक है। फिर आप देखोगे कि जून, जून में क्या होता है, जून में 500 सोल्जर्स 500 सोल्जर्स, जरा इमेजिन करिए, 500 soldiers, 500 soldiers basically they were sent as representatives to an all Russian Congress of Socialist को भेजे गए। समझ रहे हो बात को कि जून 500 में, जून में क्या हुआ, 500 सोवियट्स बेसिकली, नॉट सोल्जर्स, इसको आप सोवियट्स कर लो। एक्चुअली सोवियट्स से दोनों आते हैं ना, सोवियट्स से दोनों आते हैं ना, तो ध्यान रखिएगा 500 सोवियट्स, सोवियट्स मतलब कौन कौन, जिसमें सोल्जर्स और वर्कर्स दोनों हो। तो 500 सोवियट्स को भेजा गया, सेंट 500 सोवियट्स सेंट रिप्रेजेंटेटिव। और ये किसको भेजा गया, ये भेजा गया था all Russian, please write this party name, all Russian Congress of Soviet, all Russian Congress of Soviets, ये बेसिकली यहां पर भेजा गया। सो आई होप ये आपको चीजें यहां पर क्लियर हो गई कि ये चीज कैसे फॉर्म हुआ। तो यहां पर जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, समझिएगा अब क्या हुआ इसमें, तो यहां पर क्या हुआ, इस चीज का इफेक्ट क्या देखने को मिला, इसका इफेक्ट देखने को यह मिला कि जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, अब प्रोविजनल गवर्नमेंट को लगने लगा कि यार ये लोग कर क्या रहे हैं, 500 500 रिप्रेजेंटेटिव्स आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि ये हमारा तख्ता पलट कर दें। क्योंकि प्रोविजनल गवर्नमेंट में कौन कौन था, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, अमीर लोग थे ना, इन्हीं को तो हटाना था, लेनिन यही तो चाहता था भाई, मार्क्स के आइडिया को प्रपोज कर रहा था ना कि जो वर्किंग क्लास है उसका रूल आना चाहिए। लेकिन अभी कौन था प्रोविजनल गवर्नमेंट में, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, आर्मी ऑफिशियल्स थे, लैंड ओनर्स थे, जो अमीर अमीर लोग थे, इन्हीं को हटाने की बात कर रहे थे और यही अभी सरकार चला रहे थे प्रोविजनल गवर्नमेंट बनके। तो प्रोविजनल गवर्नमेंट बेसिकली क्या हुआ, उनको ये लगा कि यार प्रोविजनल गवर्नमेंट हमारी पावर क्या कर रही है, आवर पावर इज डिक्लाइनिंग, हमारी पावर गिर रही है, लेकिन जो बॉल्शेविक्स हैं, बॉल्शेविक्स, उनकी पावर बहुत बढ़ रही है। ये चीज इनको बेसिकली क्या कर गया, फ्राइटन कर गया, फ्राइटन कर गया, इनको अलर्ट कर गया कि यार ये लोग यहां पर कुछ भी कर सकते हैं। क्योंकि सिनारियो क्या हो रहा है, प्रोविजनल गवर्नमेंट कह रही थी कि हमारी पावर्स गिर रही हैं, बॉल्शेविक्स की पावर उठ रही है। This alarm the situation for the provisional government. ठीक है, तो प्रोविजनल गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया, इसका आउटकम क्या हुआ, they decided to suppress the movement. उन्होंने कहा एक काम करते हैं कि यार ये लोग बहुत नाटक कर रहे हैं, let us do one thing. और उन्होंने क्या किया, दे सेड कि we will take strict actions, strict measures लेंगे हम उनके खिलाफ जो हमारे अगेंस्ट बोलेंगे, हमारे अगेंस्ट स्टेप उठाएंगे। ये इस चीज यहां पर प्रोविजनल गवर्नमेंट ने बोल दी। तो अब जब ये चीज गवर्नमेंट ने डिसाइड करी कि हम लोग स्ट्रिक्ट मेजर्स लेंगे, तो स्ट्रिक्ट मेजर्स में आपको देखने को मिलेगा कि जो पॉपुलर यहां पर जो यहां पर पॉपुलर रिवोल्ट्स हो रहे थे, सॉरी प्रॉपर पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे थे, ठीक है, पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशंस, तो ये पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशन को क्या किया गया, सप्रेस कर दिया गया, सप्रेस कर दिया गया, इनको दबाया गया, रिप्रेस कर दिया गया। आप सोचो अगर गवर्नमेंट ने इन पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशंस को सप्रेस किया तो बेसिकली यहां क्या होने वाला है फिर? जब इस तरह का काम लिया, उनको रिप्रेस किया, सप्रेस किया, मार मार के भगा दिया, तो बहुत सारे बोल्शेविक्स थे उनको तो भागना पड़ गया। दिस लेड टू, जो बोल्शेविक्स थे बच के भागना पड़ गया उनको, ठीक है ना, बोल्शेविक्स हैड टू फ्ली या फिर हाइड, बचने के लिए उनको फ्ली करना पड़ा या हाइड करना पड़ा अपने आप को। समझ में आ रहा है कहानी आपको? तो ये सारी कहानी जो है आप देखोगे, ये सारी कहानी चलती चली जा रही थी। बहुत ज्यादा दिक्कत जो है पेट्रोग्राड में बढ़ती जा रही थी। आई होप यहां तक कहानी आपको समझ में आ रही होगी। बच्चों अच्छे से आप लोग पढ़ते रहिए, खूब अच्छे से मेहनत करिए, और एक ही रास्ता है सक्सेस का, कोई शॉर्टकट नहीं होता सक्सेस का, यही रास्ता है। रास्ता क्या है कि कोई रास्ता नहीं है shortcut, you have to do the hard work, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। सोचिए अगर इतना ही आसान होता तो हर आदमी टॉप कर जाता। टॉपर और आप में फर्क क्या होता है? एक टॉपर और एक फेलियर या कम मार्क्स वाले में फर्क क्या होता है? ऐसा नहीं है कम मार्क्स वाला कम इंटेलिजेंट है, फर्क ये होता है कि टॉपर जो होता है वो मेहनत ज्यादा करता है, वो किताबों के साथ टाइम ज्यादा बिताएगा, बार बार चैप्टर्स को पढ़ रहा होगा वो। आप सोचोगे एक बार में हो जाए, उसने दस बार पढ़ी है, आप उससे पूछो तो पहले, वो बताएगा ही नहीं आपको कि दस बार पढ़ी है मैंने। लेकिन रियलिटी यही है, टीचर्स को कैसे याद होता है? पढ़ाते पढ़ाते याद हो रहा है ना, हम दस बार वही चीज बोले जा रहे हैं, वही चीज आपके साथ होगा, पढ़िए दस बार उसको, आप इजीली आपको कवर हो जाएगा। मोटिवेट रहिए, घबराना नहीं है, मोटिवेट रहना है हमेशा। बस कह दो भाई कब्जा करेंगे उठ के सुबह सुबह, जीतना है, ठीक है ना। तो ये पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशंस जो लोग कर रहे थे, इन पॉपुलर डेमोन्स्ट्रेशंस को गवर्नमेंट ने, जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी उसने सप्रेस खूब किया, और ये सप्रेशन लगातार चलता रहा टिल अक्टूबर 1917। तो बेसिकली यहां से क्या सामने आया, this led to the coming up of, अब आ गया अक्टूबर 1917, और इसको हम यहां बोलते हैं बेसिकली revolution ऑफ Revolution of October 1917। अब अक्टूबर 1917 की जो revolution की कहानी है, ये बेसिकली कोई ऐसी ऐसी कहानी, सिंपल कहानी क्या है, इट इज अ कॉन्फ्लिक्ट। ये किसके बीच की कहानी है? ये बेसिकली आपको प्रोविजनल, प्रोविजनल गवर्नमेंट, ठीक है, एंड बोल्शेविक्स, इनके बीच के जो कॉन्फ्लिक्ट्स थे उसकी कहानी है ये, ठीक है। ये so basically what is revolt, revolution of October 1917? Simply आप बोलो, कोई आपसे पूछे क्या है अक्टूबर 1917 का रिवोल्ट, सिंपल है कि जो कॉन्फ्लिक्ट्स थे, conflicts between the provisional government and the Bolsheviks, उसी को हम लोग बोलते हैं October Revolution ऑफ 1917। अब इसमें हुआ क्या, कॉन्फ्लिक्ट क्या क्या हो रहे थे, वो चीज यहां पर हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर हुआ क्या कि बेसिकली जो बोल्शेविक्स थे, अब उनको इस तरह की एक्टिविटी से कि भैया हम लोग अगर डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे हैं तो वो हमारे पूरे डेमोन्स्ट्रेशन को सप्रेस कर दे रहे हैं और हमारे लोग डर जा रहे हैं, डरने की वजह से वो भाग जा रहे हैं, छुप जा रहे हैं। तो बोल्शेविक्स को ये लगा कि यार कहीं ऐसा ना हो कि ये जो पार्टी है, प्रोविजनल गवर्नमेंट है, ये क्या हो जाए, ये डिक्टेटरशिप हो जाए। ये डर लगने लगा। और ये डर तो हमेशा से उस वक्त के यूरोप कंट्रीज में था। क्यों? क्योंकि डिक्टेटरशिप वहां पर पहले से थी, मोनार्की वहां पर पहले से थी, लोग मोनार्की से हटना चाह रहे थे और अब डर यही लग रहा था कि यार ये जो प्रोविजनल गवर्नमेंट है जिसमें आर्मी ऑफिशियल्स, इंडस्ट्रियलिस्ट और लैंड ओनर्स बैठे हुए हैं, कहीं डिक्टेटरशिप ना हो जाए, डिक्टेटर ना बन जाए, क्योंकि इनकी हरकतें ऐसी थी, डेमोन्स्ट्रेशन को सप्रेस कर देना, मारना लोगों को अगर उनके खिलाफ बोल रहे हो, ठीक है। तो बोल्शेविक्स वर फियरिंग कि कहीं ये पार्टी जो है डिक्टेटरशिप ना बन जाए। और इसी को लेकर यहां पर क्या होता है कि सितंबर में, सितंबर में आप देखोगे अब क्या होना शुरू होता है, सितंबर में यू विल फाइंड दैट जो, uh, लेनिन होता है, he started discussing about the uprisings against the provisional government. सितंबर से ही कहानी बनना शुरू हो गई। क्या कहानी बनने लगी? कहानी ही बनने लगी, यार क्यों ना एक काम करें। लेनिन ने क्या कहा? लेनिन ने कहा कि अब हम अपराइजिंग्स की बात करना शुरू करते हैं। मतलब बेसिकली यहां पर लेनिन ने डिस्कशन स्टार्ट कर दिए थे। और डिस्कशन कैसे? अपराइजिंग के, uprising against whom? Against the provisional government. तो लेनिन ने कहा कि ऐसा है, चलो डिस्कशन करते हैं, प्लानिंग करते हैं किस तरीके से हम जो है अपराइजिंग्स कर सकते हैं इस प्रोविजनल गवर्नमेंट, प्रोविजनल गवर्नमेंट के अगेंस्ट में।
ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब दिस, ये चीजें शुरू हुई सितंबर में, लेकिन यहां पर हुआ ये कि आप देखोगे till the year, sorry till the date, अब यहां डेट आ गई थी सिक्सटींथ अक्टूबर, सिक्सटींथ अक्टूबर 1917 का दिन था, बहुत इंपॉर्टेंट है फिर से, सिक्सटींथ अक्टूबर 1917। तो यहां पर आप देखोगे लेनिन ने परसुएड किया लोगों को, he persuaded the people and he persuaded the Bolshevik party and he persuaded the Petrograd Soviet, दोनों को। कौन कौन था यहां पर? बेसिकली लेनिन है ना। तो लेनिन ने क्या किया, अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए उसने क्या किया, ही परसुएडेड, और परसुएड किसको किया उसने? दो लोगों को। एक तो वो लोग थे बेसिकली कौन, जो पेट्रोग्रेड सोवियत के हिस्सा थे। भाई उकसा रहा है अब ये पेट्रोग्रेड सोवियत, अब खाली ये उकसा रहा है किसको, लेनिन किसको उकसा रहा है? लेनिन कह रहा है पेट्रोग्रेड सोवियत से, भैया ये डिक्टेटर होने वाले हैं, कुछ करो। पेट्रोग्रेड सोवियत में कौन कौन था, कौन कौन था? सोल्जर्स और वर्कर्स। ठीक है, तो इनको उकसा रहा है लेनिन। और दूसरी तरफ वो किसको उकसा रहा है, जो उसके बोल्शेविक पार्टी के लोग थे उनको भी उकसा रहा है। उनसे कह रहा है भैया भागो नहीं डर के मारे, क्योंकि बोल्शेविक पार्टी के लोग थे वो डर के मारे भाग गए थे, छुप गए थे। तो अब लेनिन जो है ही इज परसुएडिंग, वो परसुएड कर रहा है पेट्रोग्राड सोवियत को और बोल्शेविक पार्टी के लोगों को कि सामने आओ वापस, ये आदमी जो है प्रोविजनल गवर्नमेंट है, ये डिक्टेटर हो जाएगी फिर से। कहा भैया जल्दी आओ, बचाओ देश को फिर से। ये सिनारियो जो है यहां पर डेवलप हो गया था। तो आई होप ये चीज आप अप्रिशिएट कर पा रहे होंगे कि जब ये सब हुआ तो बेसिकली सब लोग यहां पर ये एग्री कर गए, मतलब हाँ इसने भी कह दिया कि ओके फाइन, इन्होंने कह दिया okay fine, it is high time कि हम लोग जो है सोशलिस्ट सीजर करें पावर का। So basically all these people, all these people, this particular incident of sixteenth October जो यहां डिसाइड होना शुरू हुआ, यहां क्या डिसाइड हुआ कि वी शुड क्या करना चाहिए, we should basically agree, they basically agreed for socialist seizure of power, agreed for socialist seizure of power. कौन एग्री कर गया, कौन एग्री किया? ये लोग, ये एग्री कर गए, ये एग्री कर गए, ये लोग एग्री कर गए कि हाँ भाई ठीक है चलो हम लोग सीजर ऑफ पावर करते हैं, यानी पावर को सीज कर लेते हैं प्रोविजनल गवर्नमेंट से। ठीक है, तो प्रोविजनल गवर्नमेंट से अगर आपको पावर सीज करनी थी तो क्या इतना आसान था? क्यों? क्योंकि उनके पास तो आर्मी भी थी, बम बा सब बम बम सब रखे थे, मार देते फट जाते आप लोग। तो क्या करते, कैसे फाइट करोगे गवर्नमेंट से? तो उन्होंने इसके लिए क्या किया, they formed military revolutionary committees, very important. This led to the coming up of military मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी पार्टी, ये पार्टी फॉर्म हुई। अब ये पार्टी क्यों फॉर्म हुई समझ में आ गया ना, क्योंकि अब आपको प्रोविजनल गवर्नमेंट से लड़ना है, तो ये पार्टी बनाई गई एंड अपॉइंटेड बाय सोवियत। इसको अपॉइंट किसने किया? अपॉइंटेड बाय, और सोवियत पता है कौन था? बता ही दिया मैंने आपको, बार बार बता रहा हूं, appointed by Soviets. I hope ये चीजें आपको यहां पर अच्छे से क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। सोवियत ने इसको अपॉइंट किया और उस वक्त यहां पर जो लीडर था ही वॉज, ही वॉज लियोन ट्रॉट्स्की, ठीक है, लियोन ट्रॉट्स्की, ये इसका यहां पर he was leading these Soviets, ठीक है, क्लियर। तो ऑब्जेक्टिव क्या था इसका, यहां पर इस पर्टिकुलर कमेटी को बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या था? To organise seizure, to organise seizure, seizure करना था ना पावर का, इसी चीज के लिए वो एग्री किए थे। और किसका पावर सीज करना है, किसके पावर को सीज करने की बात हो रही है? ये हो रही थी प्रोविजनल गवर्नमेंट के, कि हमको प्रोविजनल गवर्नमेंट की पावर को सीज करना है। बच्चों एक बात समझ में आ रही है ना आपको, सिंपल सी कहानी क्या चल रही है? पहले मोनार्की थी, देखिए क्रक्स में क्या बता रहा हूं, क्या चल रहा है, आप लोग कहो सोच, ऐसा ना सोचो क्या चल रहा है। देखिए पहले मोनार्की थी, मोनार्की से खत्म हुआ तो प्रोविजनल गवर्नमेंट आई, बीच में भाई साहब आ गए बेल्चे, लेनिन आ गए, और लेनिन ने क्या किया, लेनिन ने बना दिया यहाँ पर मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी, ठीक है, और इसी को बेसिकली यहाँ पर ये पार्टी जो है वो इसको हटाने के पूरी ताकत लगा रही है। इसी को हम लोग बोलते हैं October Revolution ऑफ 1917, और ये पूरा हमारा हो जाएगा Russian revolution. तो आई होप ये तो चलिए ठीक है, यह तो मैंने खाली आपको समझाने के लिए ये कर दिया, कहानी खाली इतनी सी है। ये क्रक्स अगर आपसे पूछे Russian revolution, ये पूरा तीन वर्ड में बता दूंगा, Russian revolution खत्म, सिर्फ तीन वर्ड। क्या? मोनार्की हटी, प्रोविजनल गवर्नमेंट बनी, प्रोविजनल गवर्नमेंट फिर से बहुत ज्यादा सप्रेसिव हो गई, लेनिन को लगा कि ये लोग डिक्टेटर ना बन जाएं, इन्होंने बना ली, उन्होंने कहा कि ठीक है हमको इनसे लड़ना चाहिए, इन्होंने परसुएट किया किसको, बोल्शेविक्स को और सोवियट्स को, वो उन्होंने उसके थ्रू बनाया this particular military revolutionary, uh, this, uh, party, party था कमेटी, कुछ भी लिख लीजिए आप, ठीक है, नॉट अ बिग डील, ये एक्चुअली कमेटी थी, ठीक है, इसको मैंने पार्टी की जगह कमेटी लिख लीजिए, यहां पर मैंने सही लिखा है।
ये एक्चुअली कमेटी बनी थी, पार्टी नहीं थी ये, ठीक है। This is simply called the Russian revolution. तो यहां पर जब ये डिसाइड हुआ कि हम लोग इसको पावर को सीज करेंगे, then finally what happened, it was the date of twenty fourth October, twenty fourth October 1917। अब भाई साहब इस दिन क्या हुआ, ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर, इस दिन आपकी अपराइजिंग स्टार्ट हो गई। इस दिन क्या हुआ, यहां पर अपराइजिंग शुरू हो गई। जिस अपराइजिंग की बात करी जा रही थी, अपराइजिंग स्टार्टेड। कौन सी अपराइजिंग्स, देखिए दिखा रहा हूं आपको। ये अपराइजिंग्स जो लेनिन डिस्कस कर रहा था कि हमको अपराइजिंग शुरू करनी चाहिए, इन अपराइजिंग्स की बात कर रहा था, वही अपराइजिंग्स देखिए यहां पर 24 अक्टूबर 1917 को स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। उस वक्त यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर था, prime minister he was Kerensky, Kerensky, और केरेंस्की जो है वो इस तरह के हालातों को देखकर कि यार अपराइजिंग शुरू हो गई है, ये क्या कर जाता है, ये देश छोड़ के भाग जाता है, लेफ्ट द सिटी, देश नहीं सिटी, लेफ्ट द सिटी, शहर ही छोड़ दिया उन्होंने डर के मारे। अब जब शहर छोड़ दिया तो सम-, अब बेसिकली क्या किया, ट्रूप्स को बुला के शहर छोड़ दिया उन्होंने। मतलब इसने क्या किया, इसने ऑर्डर कर दिया ट्रूप्स को कि आओ भैया शहर को बचाओ, खुद शहर छोड़ के भाग गया। He left the troop city to summon the troops. शाम होते होते आप देखेंगे डॉन, शाम होते होते बाय डॉन यहां पर जो मिलिट्री थी बेसिकली, यानी जो उनके ट्रूप्स थे, जो military man who were loyal to the government, उन्होंने बेसिकली उन सारी बिल्डिंग्स को कैप्चर कर दिया था जहां बोल्शेविक्स के न्यूज़पेपर छपते थे। So basically by dawn military, military man, ठीक है, मिलिट्री मैन क्या थे जो बेसिकली हु लॉयल थे, जो military man loyal to, and loyal to whom, military man loyal to whom, loyal to the government. ये लोग आते हैं और बेसिकली क्या करते हैं ये लोग, दे बेसिकली क्या करते हैं, कब्जा कर लेते हैं। They capture the buildings of the Bolsheviks जहां पर न्यूज़पेपर छपते थे। So they captured buildings where newspaper of बॉल्शेविक्स पब्लिश होते थे, ठीक है। नॉट ओनली दिस, खाली इतना ही नहीं, उसके अलावा जो प्रो गवर्नमेंट ट्रूप्स थी, जो गवर्नमेंट के फेवर में ट्रूप्स थी, वो गवर्नमेंट आप देखोगे प्रो गवर्नमेंट ट्रूप्स। अब इनका ऑब्जेक्टिव होता है कि सारा कम्युनिकेशंस पूरा तोड़ दो, तो उन्होंने गए, ये लोग गए टेलीफोन एंड टेलीग्राफ ऑफिस पे कब्जा कर लिया, ठीक है, टेलीफोन एंड टेलीग्राफ ऑफिस, ठीक है, इस पे इन्होंने क्या किया, कब्जा कर लिया। अब जब इतना काम होगा, जब ये चीज इतनी चल रही होगी, and this was all, this was all from the side of government, side of किसका साइड है ये, प्रोविजनल गवर्नमेंट का। तो भैया लेनिन भी तो कुछ करेगा। लेनिन ने क्या किया इसके बदले में? अब लेनिन ने, मैंने बताया था आपको कि उसने यहां पर मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी बनाई थी, तो यही कमेटी सामने आती है। अब इन रिस्पॉन्स क्या हुआ देखिए, इन रिस्पॉन्स अब यहां पर जो मिलिट्री एमआरसी लिख रहा हूं मैं, मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी है, वो सामने आ जाती है और फिर वो अपने सपोर्टर्स को बेसिकली क्या करती है, ऑर्डर कर देती है कि सीज कर लो गवर्नमेंट के ऑफिसेस को, गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स को, ठीक है। So MRC basically orders its troops, orders its troops क्या करने के लिए, टू सीज गवर्नमेंट बिल्डिंग्स, ठीक है। गवर्नमेंट बिल्डिंग को कहा भैया, इनको कहा कि इनको यहां पर आप क्या करिए, सीज कर लीजिए। साथ में इतना ही नहीं हुआ, इसके अलावा जो मॉस्को और पेट्रोग्राड का एरिया था, करते करते मतलब यहां पर इनका कंट्रोल, एमआरसी का कंट्रोल इतना ज़्यादा बढ़ गया कि धीमे धीमे आप देखेंगे कि जो मॉस्को पर कब्जा था, मॉस्को जो था, जो पेट्रोग्राड था, इन पूरे एरियाज में यहां पर एमआरसी का कंट्रोल आता दिखता चला गया। धीरे धीरे उन्होंने पूरा कंट्रोल कर लिया। एक शिप थी, ship Aurora, he that ship started shelling on the Winter Palace and other vessels also, ठीक है। तो बाद में आप देखोगे उन पे भी जाके कब्जा कर लिया जाता है और धीरे धीरे फिर सारा चीजें जो है बोल्शेविक्स के कंट्रोल में आ जाती हैं। यानी प्रोविजनल गवर्नमेंट का जो सिनेरियो होता है that almost start came to an end, यहां पर खत्म हो रहा होता है, ये लड़ाई चल रही होती है, ठीक है, और ये अक्टूबर तक चलता है। इसीलिए हम लोग फरवरी से लेकर अक्टूबर तक के इवेंट्स को Russian revolution का नाम देते हैं। मोनार्की खत्म होती है फरवरी 1917 में और अक्टूबर तक के इवेंट्स हम उसको बोलते हैं पूरा scenario, this is known as Russian revolution.
तो आई होप ये चीज़ें आपको अब एकदम क्लियर हो गई होंगी। और जो हमारा पहला बेसिकली ये टॉप जो हमने आपको फर्स्ट वाला बताया था, ये वाला सिनारियो, तो हमने आज ये वाला चीज़ भी कंप्लीट कर लिया, February revolution in Petrograd and October revolution. अब हम अगले लेक्चर से देखेंगे कि यार ये जो अक्टूबर का revolution हुआ उसके बाद क्या-क्या चेंजेस आ गए, इन चेंजेस के बारे में हम बात अगले लेक्चर में करेंगे। और साथ में मैं इस चीज़ को भी इसके साथ क्लब कर दूंगा, बहुत छोटा सा पोर्शन है आपके NCERT में एक पेज का, तो वो भी यहाँ पर क्लब हो जाएगा and this chapter will be entirely completed. लेकिन आज का ही चैप्टर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए और कोई चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। You just have to keep on working for the things जो आपके एग्जाम में आनी है। जहाँ तक मैप की बात है तो मैप मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। मैप आपके एग्जाम में आना है नाइन्थ में, I will just see to it. एक बार आप बता दीजिए मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि आप लोगों में क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर मैप में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, ठीक है। अकॉर्डिंगली हम लोग प्लान आउट कर लेंगे। इसके बाद हम लोग एडोल्फ हिटलर का चैप्टर शुरू करेंगे, Nazism and the rise of Hitler. बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होगा सर, मजा आ जाएगा आप लोगों को उस चैप्टर में, ठीक है। चलिए फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं। टिल देन टेक केयर, खुश रहिए, मेहनत करिए, पढ़ते रहिए। चलिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.